नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। कार्तिक का महीना बारह महीनों में सबसे श्रेष्ठ, सबसे पावन और सबसे ज़्यादा धन, ऐश्वर्य, खुशियाँ देने वाला व्रत अगर कोई है, कोई मास है तो वो कार्तिक का महीना है। दोस्तों, इस महीने bhagwan_vishnu जल में रहते हैं। क्यों? क्योंकि जब शंखचूड़ नामक एक राक्षस ब्रह्मा जी से वेद छीनकर भाग रहा था तो उनके हाथ से वेद समुद्र में गिर गया और bhagwan_vishnu जब सब कोई उनसे प्रार्थना करने लगे तब मछली का रूप धारण कर जल में उतरे थे वेद को लाने और एक महीने तक वहीं पर रहे। और यहाँ पर bhagwan_vishnu की आराधना खास है। लेकिन आज हम बात करेंगे जल में क्या डालकर नहाएँ कि जीवन की परेशानियाँ खत्म हो जाए, धन, ऐश्वर्य सब कुछ भर भर के प्राप्त हो। तो चलिए सबसे पहले तो हम आपको बता दें, कार्तिक के महीने में स्नान दान का विशेष महत्व है। अगर आप सूर्योदय के पहले नहाते हैं तो इसके बेनिफिट तो आपको मिलेंगे ही, साथ ही कार्तिक के महीने में पवित्र नदी या सरोवर में नहाने का विशेष विधान है। अगर आप घर में नहाते हैं तो आप घर में भी कर सकते हैं ये उपाय, और नदी सरोवर में नहाते हैं तो वहाँ भी कर सकते हैं। करेंगे क्या? सबसे पहले तो आप नहाने के पहले पानी पर ओम लिखें अपनी उंगली से और फिर डुबकी लगाएँ। अगर नदी तालाब में नहाते हैं तो ऐसा करने से नदी स्नान का पुण्य आपको पूरा प्राप्त होता है और नकारात्मक ऊर्जा जो होती है आसपास वो भी समाप्त हो जाती है, ग्रह बाधा दोष भी समाप्त होती है और किसी की बुरी नज़र अगर आप पर है तो वो भी उतर जाती है। अगर आप घर में नहाते हैं तो घर में बाल्टी के पानी में ही ओम बनाएँ और फिर नहाएँ पूरे कार्तिक के मास। दूसरी बात, इसमें वैसे तो तमाम तरह के उपाय किए जाते हैं, लेकिन हम आपको ज़्यादा नहीं बताएँगे। ज़्यादा करने से बहुत डिस्टर्बेंस आप महसूस करेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा हमें पता है आप बिजी होते हैं। देखिए, हम सीधे मुद्दे पे आते हैं। आप पूरे कार्तिक के महीने में अगर नहाने के पानी में एक चम्मच या दो चार बूंद दूध डालकर नहाते हैं, घर में या सरोवर में कहीं भी कर सकते हैं, तो ऐसा करने से आपकी एक तो स्वास्थ्य अच्छी होती है, दूसरी आयु लंबी होती है और अगर संतान नहीं है तो संतान की शीघ्र ही प्राप्ति होती है। आपने कहावत तो सुनी होगी, दूधो नहाओ पूतो फलो, बस वही। अगर पानी में आप एक चुटकी तिल डालकर नहाते हैं तो mahalakshmi की कृपा बनी रहती है और घर में धन दौलत की कभी भी कमी नहीं होती।
अगर नहाने के पानी में एक बूंद घी, घी याद रखिएगा, गाय का घी एक बूंद, ज़्यादा नहीं, आप डालकर नहाते हैं तो इससे आपका स्किन भी ग्लो करता है और आप स्वस्थ रहते हैं। अगर आप चाहें तो शुक्र यानी जिससे हमें जीवन में खुशियाँ मिलती है, सुख ऐश्वर्य मिलता है, उन्हें मजबूत करना चाहते हैं, तब नहाने के पानी में बड़ी इलायची होती है, उसका एक दाना आप पानी में डाल दें या फिर केसर की एक पंखुड़ी डालकर आप नहाइए, आपका बुरा से बुरा वक्त भी दूर हो जाएगा, यानी फूटी से फूटी किस्मत भी चमक जाएगी। हम आपसे विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। हर हर महादेव।